Women's T20 World Cup 2024 के फाइनल में T20 World Cup को मिलने वाला है एक न्यू चैंपियन के ओकि यार इसमें होने वाले है South America और New Zealand फाइनल में 2009 से पहली बार ये होगा कि Australia की Women's Team फाइनल नहीं खिलने वाली हो और ये हिस्टी में पहली बार है मेंस हो या फिर Women's T20 World Cup फाइनल हो जहां पर Australia, England, India या फिर West Indies की टीम नहीं है तो आज हम प्रिव्यू करने वाले हैं इस एपिक फाइनल का क्योंकि यह हिस्ट्री तो पक्का ही क्रियेट करने वाला है तो वीडियो का आखिर तक जरूर देखना क्योंकि वहां भी हम फैंटेस अफरिका की टीम के बारे में सबसे पहले बात करते हैं तो आज हैं और वालिंग में बहुत ही अच्छे से उनको रेश्ट्रीट किया एक ठोटे टोटल के ऊपर और उसको चेस करने में बहुत बड़ा हाथ निवाया लॉरा उलवार्ट और एनिके बोश ने वो जो एनिके अगर बात करें तो लगातार 10 मैच इस T20 के हार के आ रहे थे इस T20 वर्लकप में और जिस तरह से सोफी डिवाइन ने ये टर्न आराउंड किया है निव्जरेंड के लिए बहुत ही काबिले तारीफ है वेस्ट इंडीस के टीम को सेमी फाइनल में हरा गया थे और वहां पे उतना बड़ा स्कोर नहीं लगाया था लेकिन जिस तरह से बॉलर्स ने परफॉर्म किया फिर वो इडन कार्सन हो एमिलिया केर हो लिया था हूँ हूँ या फिर प्रेंड जोनस इन लोगों ने इस ठोटे टोटल को जिस तरह से डिपेंड किया अपने नवस के उपर काम जो पहले दो एडिशन वह थे वहाँ पे लगा था दो फाइनल्स के ले थे और अब यह थर्ड फाइनल खेलने वाले है 14 एर्स के बाद हेड टो हेड रेकॉर्ड की अगर बात करें तो 16 मैच इस वह है दोनों टीम्स के बीच में जहां पर न्यूजिलेंड की टीम 11 मैच जी इन दोनों टीम्स के बीच में चार जीते हैं न्यूजिलेंड ने दो जीते हैं साउथ अफ्रिका ने तो कितना अप एंड डाउन दिखेगा हेड टो हेड रेकॉर्ड में भी पिच रिपोर्ट की बात करें तो यह दुबए का यह जो पिच है यह डिसेंट ट्रैक है बैटर के लिए भी यहां पे है पेस वालर सो चुरुकर यहां पे जो पेसर से फटीफोर विकल निकाल है लिए बात करें तो बैंग 11 के बारह में तो न्यूजिलेंड गारहें चेंज होगा, same to same team खिलाएगे, tactical change होगा, ऐसा भी मेरे को कुई लग नहीं रहा, South Africa की team की बात करें, तो वहाँ पे भी कुछ injury concern नहीं है, वो भी same to same team खिलाएगे, और हाँ अगर इस match के बारे में बात करें, तो मेरे को ये match ऐसे लग रहा है कि South Africa की batting versus New Zealand की balling के बीच में हो ही नहीं है, generally लेकिन balling बहुत ही कमाल की रही है, ballers में Amelia Care, friend Jonas, Eden Carson, Rose Mary Mayor लियाता हूँ, इन लोगों ने बहुत ही कमाल की balling किये है, तो आप expect कर सकते होगे, अच्छा battle हमको देखने हो मिलेगा, और अगर thriller match हुआ है final, तो और भी मता होने माला है, players to watch out for की अगर बात करें, ऐ ऐसे players जो आपको अच्छा point कमा कर दे सकते हैं, अपना अच्छा perform करके, क्योंकि यार ये final match है, तो expect करोगे कि यहाँ पर ये players अच्छा perform करेंगे, तो न्यूजिलेंड के players के बारे में अगर बात करें, तो देखो, न्यूजिलेंड से सबसे पहला नाव है, Sophie Divine का Captain है, और South Africa के सामने, इसने अब तक 14 matches के लिए जहाँ पे उसने 699 runs बनाए है, average है उसका 69.90 का, एक century लगाई और 750 जे बहुत जादा पसंद कर दिये, South Africa के सामने perform करना, और 15 wickets भी ये important है, balling की नहीं है, उतना चा, perform भी नहीं है ball से, लेकिन हाँ, क्या पता, एक दो और डाल भी जाए नमबर 2 के उपर है, और लेजेंड जो है सुधी बेट, जिसने 585 runs बनाए है, average है, उसका 48.75 का, 350 जो रहे है, एक century है इसके भी नाम, 3 wickets निकाले है, balling करके, semi-final में इसने आखरी और डाला था, जहाँ पे इसने विकेट निकाली थी, नमबर 3 के उपर है, Amalia Care, 168 runs है, इस के 2.50 लगाई है, balling में 9 wickets है, इसके नाम 11 matches में, और अब तक leading wicket taker रही है, street 20 world cup में, तो यहाँ पे यह बहुत ही जादा important रहने वाली है, balling में भी, आगे है निउजेलेंड की spinner, जो है इडन कारसन, जिसने 2 wickets ही निकाल पाई है, सिर्फ 3 matches में, लिकिन यह जो pitches है, important होने वाली है, निउजेलेंड के लिए, आगे है रोज मेरी मेर, 3 weekend निकाल है, इसने 3 matches में, और अब तक यह world cup बहुत ही अच्छा गया है, रोज मेरी मेर का, पिछला match छोड़े, तो हर match में almost 1 week निकाला ही निकाला है, अब बात करतें, साउथ अफरिका के players के बारे में, त 23.20 का average है, लॉरा उलवाइट का बहुत ही कम है, उसके standards को अगर देखा जाए तो, लेकिन final match उमीद कर सकते है, यहाँ पर अच्छा करेगी, आगे है टैस्मिन ब्रेट्स, लॉरा उलवाइट की opening partner, इसका record को उतना खास नहीं है, 74 runs ही लगा पाई है, 7 matches में, average है 14.80 का, ले South Africa के लिए, इस final में होने वाली है, 84 runs ही लगा पाई है, average भी बहुत ही कम है, 16.80 का, लिएन बहुत से 8 wickets निकाली है, 8 matches में, तो यार यह balling में बहुत ही important होने वाली है, आगर यह top order उडा ले गई, New Zealand का, तो समझ लो, वहाँ पे South Africa को final जितने से कोई नी रोग सकता, फिर आती है, Chloe Trion, Chloe Trion का बैट से record बहुत ही कमाल का है, 199 runs, 6 wicket balling में, total 12 matches में, average इसका कुछ 24 का था, और बाकी सब players में इसका सबसे best है, तो promote भी किया जा सकता है Chloe Trion को इस match में, balling में अगर बात करें तो M Laba भी है, वहाँ पे जिसने 5 wicket निकाले है, 7 matches में, economical balling करके, तो यह थे कुछ players जो आपको अच्छा perform करके दे सकते हैं, और अच्छे points भी कमा कर दे सकते हैं, अब बात करते हैं, प्रेडिक्शन के बारे में, तो देखो, इस match के लिए मेरा prediction है, कि New Zealand के लिए सबसे जाधा run बनाएगी Sophie Divine, अभी तक बिल्कुल भी चली नहीं, इस T20 World Cup में, एक match च score बना सकती है, South Africa के लिए अगर बात करें, तो मैं expect कर रहा हूँ, लोरा उल्वार्ट वहाँ पे सबसे जाधा run बनाएगी, अब बात करते हैं, most wickets के बारे में, तो मेरे को लग रहा है, New Zealand के लिए सबसे जाधा wickets जो निकालेगी, वो होगी Amalia Care, और South Africa के लिए वो clear होगी Am match prediction की बात करें, तो मेरे को लग रहा है, यहाँ पे New Zealand की team इस match को जीत कर, T20 World Cup finally उठाएगी, men's team भी नहीं कर पाईए, women's team भी नहीं कर पाईए, और यह history create कर सकते हैं, हाँ, आप लोगों के कुछ thoughts अलग होगे, आप किसको support करोगे, यह comment करके ज़रूर बताओ, साथ ही आप करते हैं, fantasy team के बारे में, तो wicket keeper में मैंने रखा है, Maddy Green को, batters में है, Suzy Bates, Laura Woolward, N.A.K. Bosch और Georgia Flimmer, Desmond Briggs को ड्रॉप किया है, all rounders में मैंने रखा है, Sophie Divine, Mary Zen Cap, Amelia Care को, ballers में है, rose Mary Mayor, Eden Carson, और M. Laba, captain रखा है, Amelia Care को, wise captain रखा है, Mary Zen Cap, आप जाओ तो Eden Carson, या फिर Sophie Divine के उपर risk लेना करने वाला होंगा, तो वो आपको Telegram और WhatsApp चैनल के उपर मिलेगे, link description में, join कर लो, मुझ से connect करना चाहते हो, आप follow कर लो, Instagram को, या पर join कर लो, Discord server को, उनके भी link description में मिलेगे, उमीद करते हैं, final match, एकदम मज़ेदार thriller होगा, क्योंकि दोनों team जो है, वो बहुत ही जादा deserving ह यह final को खेलने के लिए, और मैं तो बहुत ही जादा excited हूँ, कोई भी चीत है, अच्छा ही होगा, उस country के लिए बहुत ही जादा important है, लेकिन हाँ, जो हारी की, उनके लिए बुरा तो लगेगा, यह obviously, क्योंकि इतना अच्छा खेल के यह लोग आये हैं, तो देखते हैं, मै के लिए के लिए गुगली डालो, या फिर लोरा उलवाड का कर रहा है, मेरो को नहीं मालू हो जाना है चाहिए, 900 सब्सक्राइबर के बहुत जादा नस्दीग है, साधी इस चैनल के ओपर हम लाइव स्टीम में करते हैं, जहां पर हम डिसकेशन करते हैं, जहां पर आपकी मिसाओ नहीं करना चाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिक्शन बेल को ओल पर सेट कर दू, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो है लाइव स्टीम में, तब दर ख्यालों को अपना भी और अपनों का भी, तब दर के लिए बाई बाई